इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे हम लोग NAVIN FLUORINE इंटरनेशनल लिमिटेड के बारे में, जिसने कि क्वार्टर थ्री के नंबर्स पब्लिश कर दिए हैं। फिलहाल चार बज के पचास मिनट तक हमें डिविडेंड की कोई भी अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिल रही। तो डिस्कस करेंगे कंसोलिडेटेड नतीजे और सारी अर्निंग करोड़ में। क्वार्टर थ्री का डेटा टू की अर्निंग से देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में, जो पिछले साल की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल रेवेन्यू ईयरली बेसिस पे 573 करोड़ से 513 पे आ गया और क्वार्टरली 494 से 513 पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो रेवेन्यू बढ़ा है, बट ईयरली बेसिस पे गिरावट हमें देखने को मिल रही है। But as per the market estimate बात करें तो 522 करोड़ के अप्रॉक्स एस्टिमेशन था, जो कि 513 पे, तो कम हमें देखने को बिल्कुल इस बार मिल रहा है। टोटल अगर एक्सपेंसेस की बात करें खर्चों की, तो 442 करोड़ से 468 पे आ गए ईयरली और 417 से 468 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो खर्चे इस बार कंपनी के क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें बढ़ते हुए देखने को मिले। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कितना प्रॉफिट हुआ। बट अगर आप देखेंगे तो एक्सेप्शनल आइटम में 52 करोड़ का एक फंड एडजस्ट किया गया है, जिसकी एडजस्टमेंट के बाद कंपनी के प्रॉफिट बावन करोड़ हमें ज़्यादा देखने को मिले, जो कि पीबीटी पहले 45 करोड़ के थे। देन टैक्स की एडजस्टमेंट हुई, एक्सेप्शनल आइटम की एडजस्टमेंट हुई, फिर आया हमारा प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड. तो ईयरली प्रॉफिट 106 करोड़ से 78 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 60 करोड़ से 78 करोड़ पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो प्रॉफिट बढ़े हैं, बट ईयरली बेसिस पे गिरावट देखने को मिल रही है। टोटल अगर ईपीएस की बात करें तो ईयरली प्रॉफिट कम रहे तो ईपीएस भी 21.50 से 15.74 पे आ गया। क्वार्टरली प्रॉफिट बढ़े तो 12 से ईपीएस बढ़ के 15.74 पे आ गया। तो इस बार के दोस्तों प्रॉफिट है वो 78 करोड़ के अप्रॉक्स हमें देखने को मिल रहे हैं, जो कि as per the market estimate आपको 63 करोड़ पे देखने को मिलने वाले थे। तो जो प्रॉफिट है वहाँ पे एस्टिमेशन जो है वो मार्केट को बीट किया कंपनी के प्रॉफिट्स ने। तो ओवरऑल आपके पास NAVIN FLUORINE के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। और अगर देखा जाए तो एक्सेप्शनल आइटम की आप डिटेल यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जो कि देखा exceptional item for the quarter and nine month ended comprises gain of 52 crore of an account of sale of surplus unused colony land situated at Surat. तो आपके पास NAVIN FLUORINE के कितने शेयर्स हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।